Hello guys, welcome to my Technical M B C YouTube channel. तो देखिए गाइस, बहुत सारा का P R C permanent resident certificate revert back बोल के आ रहा है। तो गाइस इसके पीछे का रीजन क्या है, क्यों Revert back बोल के आता है, तो ये कंप्लीट वीडियो देखिएगा। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों को बताने के लिए जा रहा हूँ, ताकि गाइस एक बात आप लोग माइंड में सेट कर लीजिए, जो भी आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो, लाइक डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए आप लोग जानते ही हो। एक पासपोर्ट साइज फोटोकॉपी चाहिए जो कि फिफ्टी के बी के नीचे में होना चाहिए। उसके बाद देखिएगा एक एज प्रूफ चाहिए जो कि बर्थ सर्टिफिकेट, और एक चाहिए आपका एच एस एल सी का एडमिट या तो सर्टिफिकेट, और एक चाहिए पेरेंट्स का, नहीं तो आपका voter card, PAN card, Aadhaar card, जो भी है इन तीन में से एक। उसके बाद चाहिए बहुत ही इम्पोर्टेंट, अगर आपका फादर का ट्वेंटी ईयर्स से आगे का कोई भी एक प्रूफ है, डॉक्यूमेंट है, तो गाइस वो चाहिए। अगर आपका फादर का नहीं है तो गाइस फोर फादर एंसेस्टर, आपका पिताजी का पिताजी का जो भी है, मतलब ग्रैंडफादर का, उनका एक प्रूफ आपको फिफ्टी ईयर्स आगे का देना होगा। और देखिए गाइस अगर वो दोनों में एक भी नहीं है आपके पास तो गाइस ये आपका Revert back आ सकता है। उसके बाद चाहिए एक वोटर लिस्ट, मतलब जो कि लिंकेज हुआ है वो वाला चाहिए। और उसके बाद चाहिए गाइस वो एक लैंड का up to date land revenue receipt चाहिए। और वो सब कुछ देने के बाद में जो कि आपका फॉर्म भी होता है, वो फॉर्म वो सब कुछ फिजिकली फिलअप करके अपलोड कर देने के बाद में ये पीआरसी के लिए, मतलब परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट के लिए जो भी डॉक्यूमेंट आपने वहाँ में अपलोड किया है वो सारा कुछ डॉक्यूमेंट आपको सिंपली जेरॉक्स कॉपी निकाल के सेवन वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको पुलिस स्टेशन जाके वो सबमिट करना है। तो देखिए इस वेरिफिकेशन के लिए आपको पुलिस स्टेशन जाना है, आपका नियरेस्ट जो भी पुलिस स्टेशन है, तो वहां पर जाके आप लोग मतलब वेरीफाई कराइए अपना डॉक्यूमेंट जो भी है। उसके बाद देखिए उसके बाद वो कर देने के बाद में फिर से आपको सिग्नेचर करने के लिए बुलाएंगे वो लोग। तो देखिए ये वेरिफिकेशन के बाद में भी मतलब आपको कॉल आ सकता है। तो मेरा आया था, इसीलिए मैं आप लोगों को मेरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। और तभी जाके आपका परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट अप्रूव होगा। तो अगर आप लोग प्रॉपर डॉक्यूमेंट एक्चुअल में सही सही डॉक्यूमेंट अगर आप लोग अपलोड करोगे तो guys hundred and ten percent आपका Revert back भी नहीं आएगा, एक ही बार में अप्रूव हो जाएगा। गाइस आपको अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से जो भी है फिजिकल का वो एप्लीकेशन फॉर्म तो वो फिलअप करके पीडीएफ बना के वो सब कुछ अपलोड करना है अपना PRC बनाने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है वो सब कुछ, तभी जाके अप्रूव होगा। अगर आप लोग नहीं करोगे तो कैसे होगा, तो नहीं होगा गाइस, आपका Revert back ही आएगा। तो देखिए गाइस, मतलब आप लोग समझिएगा, वो सारा कुछ डॉक्यूमेंट जो भी है आप लोग प्रॉपर डॉक्यूमेंट दीजिए, आपका हो जाएगा। और बहुत सारा का क्वेरी था एक्चुअल में डॉक्यूमेंट क्या चाहिए और एक्चुअल में कैसे बनता है PRC. और PRC देखिए गाइस हायर एजुकेशन के लिए ही मतलब दिया जाता है, किस पर्पज में दिया जाता है, ओनली हायर एजुकेशन के लिए। तो देखिए गाइस आप लोग उस तरीके से करिए, आपका हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो गाइस वीडियो को शेयर, लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करके रख दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि गाइस हर एक एक नया नया वीडियो आपको पहुंचते रहेगा। तो चलिए गाइस मेरा आज का वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।